Good afternoon all students. तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, 7th class आपका चैप्टर चल रहा है साइंस में, जिसका नाम है न्यूट्रिशन इन एनिमल्स। तो आइए इसके अंतर्गत मैंने आपको पढ़ाया था, तो उसमें नेक्स्ट देखो पैराग्राफ है आपका बाईपासिंग। देखो बाईपासिंग का क्या मतलब है, पास होके जाना। Bypassing the first two chambers, पहले दो चैम्बर्स से पास होने के बाद द रीचेव्ड फूड, जो रीचेव्ड का क्या मतलब होता है, जो चबाया हुआ भोजन होता है, इज एंटर्स माने प्रवेश कर जाता है द थर्ड चैम्बर। कौन से चैम्बर में, थर्ड चैम्बर में। तो देखो थर्ड चैम्बर का नाम क्या है, ओमेसम, जिसका नाम क्या है, ओमेसम। आगे देखो the main function of omasum, जो मेन कार्य है, मुख्य कार्य है ओमेसम का, is to absorb the water from the food. वो क्या है, भोजन से पानी को एब्जॉर्ब करना यानी सोखना। आगे देखो and broken down into still smaller pieces, और भोजन को छोटे छोटे पार्ट्स में तोड़ना। And finally enters the fourth chamber, और अंत में ये जो भोजन है कहाँ पहुँच जाता है, फोर्थ चैम्बर में, चौथे चैम्बर में पहुँच जाता है, जिसे आप क्या कहते हैं, एबोमेसम कहते हैं। ठीक है, आगे देखो here the food is mixed with a variety of digestive juices. तो यानी हेयर माने यहाँ पर आकर जो फूड है, जो भोजन है, is mixed माने मिल जाता है, with a variety of digestive juices, बहुत सारे डाइजेस्टिव जूसेस यानी पाचक रसों से आकर मिल जाता है। आगे देखो and the enzymes act acts upon the food, और यहाँ पर जो एंजाइम होते हैं ना वो भोजन पर कार्य करते हैं। And digestion is completed as in the human stomach, और यहाँ पर जो पाचन है, डाइजेशन है, वो कंप्लीट हो जाता है जैसे कि इन द ह्यूमन स्टमक, जैसे कि मनुष्य के पेट में होता है। ठीक है, आफ्टर दिस यानी इसके बाद the digested food is sent to the smaller intestine, इसके बाद जो पचा हुआ भोजन है वो छोटी आंत में चला जाता है। Where the nutrients are absorbed, जहाँ पर जो पोषक तत्व होते हैं वो एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं, ठीक है ना, छोटी आंत के द्वारा, यानी सोख लिए जाते हैं। बात समझ में आ रही है आपको? तो देखो इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग है आपकी, जिसका नाम क्या है, डाइजेशन। इसके बाद नेक्स्ट हेडिंग है आपकी डाइजेशन। देखो डाइजेशन का क्या मतलब होता है, पाचन, और ट्रांसपोर्ट का क्या मतलब होता है, यानी चलना, और रेस्पिरेशन का मतलब होता है श्वसन यानी सांस लेना। तो देखो इसे समझ लेते हैं। After the food is digested, यानी जब भोजन पच पचा लिया जाता है, एंड एब्जॉर्ब्ड और सोख लिया जाता है, it is taken to the cells, यानी कोशिकाओं में चला जाता है, कोशिकाओं के द्वारा ले लिया जाता है। In all parts of the body, यानी शरीर के जो सभी भागों की कोशिकाएँ हैं वहाँ पर भोजन है ना उनके द्वारा ले लिया जाता है। देखो this function is performed by the blood, ये जो फंक्शन है किसके द्वारा किया जाता है, ब्लड के द्वारा किया जाता है। This function is performed by the blood, यानी ये जो काम है, ये जो कार्य है किसके द्वारा किया जाता है, रक्त के द्वारा।
तो देखो the transport system in the body pumps blood constantly. जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है, यानी जो आपके भोजन को एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजता है बॉडी में, वो क्या करता है? पंप्स ब्लड, ब्लड को पंप करता रहता है कॉन्स्टेंटली, माने लगातार उसी स्पीड से, ऑल अराउंड द बॉडी, पूरे शरीर में। तो यानी वो ब्लड को पंप करता रहता है, ब्लड चलता रहता है, ब्लड के साथ साथ भोजन भी चलता है। तो देखो this helps to transport the digested food, ये जो काम है पचे हुए भोजन को ट्रांसपोर्ट करने के लिए काम आता है। ट्रांसपोर्ट का मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना। तो देखो रिएक्शन दे रखी है, ग्लूकोज और ऑक्सीजन मिलकर क्या बनाते हैं, एक तो कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, यानी ग्लूकोज कहाँ से मिलता है, जहाँ से आप भोजन करते हैं भोजन से ग्लूकोज मिलता है, ऑक्सीजन आप श्वास के जरिए लेते हैं, तो दोनों से मिलकर क्या बनती है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, वाटर, है ना, और एनर्जी जो शरीर के लिए आवश्यक होती है। तो देखो the energy must be set free from the digested digested food, यानी जो एनर्जी है, जो ऊर्जा है, वो कहाँ से मिलती है, डाइजेस्टेड फूड यानी पचे हुए भोजन से मिलती है। देखो this happens when the digested food reacts, this माने यह, हैपन्स माने होता है, कब होता है, when the digested food reacts chemically with oxygen, यानी जब पचा हुआ भोजन किसके साथ रिएक्शन करता है, ऑक्सीजन के साथ, in the body cells during respiration, body के सेल्स में यानी कोशिकाओं में, ड्यूरिंग रेस्पिरेशन माने श्वसन के दौरान जब आप सांस लेते हैं। आगे देखो, ठीक है, तो जो ये लिखा हुआ है द वेस्ट मटेरियल्स, यानी जो वेस्ट मटेरियल होते हैं प्रोड्यूस्ड ड्यूरिंग द रेस्पिरेशन, यानी जो किसके दौरान दौरान उत्पन्न होते हैं, रेस्पिरेशन यानी श्वसन के दौरान, आर देन ट्रांसपोर्टेड, क्या है वो ट्रांसपोर्ट कर दिए जाते हैं, आगे भेज दिए जाते हैं फॉर एक्सक्रीशन, यानी उन्हें बाहर निकालने के लिए, टू द किडनीज, किडनी के द्वारा बाहर निकालने के लिए उन्हें किडनी में भेज दिया जाता है, बाय द ब्लड, है ना, और किसके द्वारा भेजते हैं, ब्लड के द्वारा। आगे देखो दस न्यूट्रिशन एंड रेस्पिरेशन, तो जो पोषण है और श्वसन है आर टू लाइफ प्रोसेसेस, वे क्या है, जीवन के प्रक्रियाएँ हैं, दैट प्रोवाइड एनर्जी, जो क्या प्रोवाइड करती हैं, एनर्जी प्रोवाइड करती हैं, यानी हमें ऊर्जा देती हैं, ठीक है, to living organism stay alive, यानी जीवित रहने के लिए जो भी जीवित प्रक्रियाएँ हैं, यानी जिन भी चीज़ों में जीवन है उन्हें जीवित रहने के लिए क्या देती है, ऊर्जा देती है। द ट्रांसपोर्ट सिस्टम, ये जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है provides assistance in the transport of digestive food and waste, तो जो ट्रांसपोर्ट सिस्टम है इस प्रकार का, प्रोवाइड्स माने देता है, असिस्टेंस माने सहायता, इन ट्रांसपोर्ट माने ले जाने के लिए, of digested food and waste, पचा हुआ भोजन और जो भोजन का वेस्ट होता है उसे आगे ले जाने में सहायता करता है ये ट्रांसपोर्ट सिस्टम। ठीक है जी, तो यहाँ तक आप देख लेंगे, बुक वर्क इसके बाद हम करेंगे। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम हो तो आप बता सकते हैं। All the very best.